नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपना चैनल raj teach में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बिहार case UPDATE के बारे में। तो बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर इसका कुछ अपडेट दीजिए, तो इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो अभी तो बात करेंगे फ़िलहाल में कि देखिए, अगर बिहार में किसी प्रकार का भी वैकेंसी आता है, ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, सबकी जानकारी इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो बिहार अमीन का जो केस है, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि डेट में जो है चेंजिंग हो गया है। तो डेट जो है, डेट ऑफ फीलिंग 18 जनवरी 2022 दिखा रहा है और रजिस्ट्रेशन डेट जो है 27 जनवरी 2022 दिखा रहा है। और पेटिशनर एडवोकेट जो है प्रणव कुमार और रिस्पोंडेड एडवोकेट एमडी खुर्शीद आलम। तो यहाँ पर देखिए, तो जो मतलब जो है कहा जाए तो इसका जो डेट है सिर्फ आगे की ओर बढ़ते जा रहा है। और देखिए यहाँ पर एक्शन डेट में जो है, एक्शन डेट में यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया है। तो अभी इसके बारे में देखिए, अभी तो इसका जो है डेट जो है आगे की ओर बढ़ रहा है। कह रहे हैं लोग कि इस दिन सुनवाई होगा, मगर उस दिन आज तो लगभग हो गया, आप लोग को दो मंथ से यही समाचार सुनने को मिल रहा है कि इस दिन सुनवाई होगा, लेकिन सुनवाई का जो डेट है आप लोग को आगे बढ़ जा रहा है। और बिहार सरकार में ये आप लोग जानते हैं कि कोई भी चीज़ चल जाता है उस पर केस हो जाती है किसी भी वैकेंसी पर, तो उसका डेट जो है इसी तरह से आगे बढ़ते रहते हैं। तो हम जो है आपको जब तक देखिए यहाँ पर डेट नहीं दिया गया है और यहाँ पर दिया है प्रेजेंट स्टेटस पेंडिंग दिखा रहा है। तो जब तक इस आपका केस का सुनवाई नहीं हो जाता है तब तक आपको कोई भी हम फिक्स डेट नहीं बता सकते हैं कि इसी दिन को सुनवाई होगा, क्योंकि हमने पहले बताया था कि इस दिन को सुनवाई होगा पर नहीं हुआ, डेट आगे की ओर बढ़ गया। तो बहुत सारे बच्चे कमेंट करने लगे कि मतलब कि झूठ बोल रहे हैं, तो ऐसा हम नहीं कह सकते हैं। देखिए खबर मिलता है कि इस दिन सुनवाई होगा, लेकिन उस दिन जब आता है हम लोग इंतज़ार करते हैं तो क्या होता है कि डेट जो है आगे की ओर बढ़ जाता है। तो और भी किसी प्रकार का अपडेट हमको मिलता है इसके पॉजिटिव, तो हम आपको तुरंत वीडियो बनाकर इन्फॉर्म कर देंगे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ।